मुझाइब दोस्तों कैसे हैं आप सब उमीद करतों हम सब ठीक हूं दोस्तों ग्राफिक डिजाइनिंगे एक्सेसाइज नमर 4 बैच नमर 6 2020 के हम आज बनाएंगे और साथ ही साथ हमने जो अपने ग्राफिक डिजाइनिंगे के क्लास है उसमें हमने जतने टूर डिसकस कर ली हैं हम उनी टूर को यूज़ करते हुए यह एक्सेसाइज कम्पलेट करेंगे इस तरह जो हमने काम कर लिये उसकी प्रैक्टिस भी हो जाएगे हमारे तो उसमें एक दो टूर असा है जो आपने नहीं बढ़ा उसको मैं इलबरेट करते तो भी तो चलते हैं हम अपने आज के टॉपिक दर लेकिन उसे पहले अगर आपने में तक मारे चैनल सब्स कर दें और बेल आइकन पे लिक कर दें तापके हर अनेम्स लोडियो को नाफ्बिकita कैसें आपको थाइम पर निलती रहें तो सबसे पहले आपने अपने एकसेश फाइल को आपने मेंसर्ट डॉन लैने जो कि मैं डउनलोड कर लियो तो इसको मैं आपन कर लेता हूं all लेटर है यह मैंने इसको डॉनलोड कर लिए हूँ इसको मैं कापी करके डेस्क्टॉक भी ले गयता हूँ इसको मैं उपन कर लेता हूँ तो हमने डॉर्स ट्विट्टर में अपने फाइल बिना नहीं है अब ट्रॉरियल वहरा की है लेश सकते हैं लेकिन जो हमने अपने फाइल सब्मिट करनी है वह हमने MS Word में सब्मिट करनी है यालि हम जो डॉर्स ट्रेटर में काम करेंगे उसको हमने स्क्रीन शाट लेके MS Word में पेस्ट करके उसको हमने सब्मिट करना है तो इसकी एक्स्टेंशन डाट डियो सी या डाट डियो सी एक्स होने चाहिए कोई अक्रप्ट नहीं होने चाहिए कोपी नहीं होने चाहिए किसी के और लर्निंग आउटकम डिजाइन बिजनस कार्ड एंड लेटर हैड लेट मॉक अप्स फॉर स्टेशनरी डिजाइन्स तो केवघे डिए कंपनि ने डिजिसकिल्स डाट विक है जो हमने बिजनस कार्ड बनानां वो यद्नें और जो लोगो यूज दी लोग अविलेबल इन दी लोग फाइल टू कम्प्लीट दी एक्ससाइज बिजनस कार्ड का साइज उन्होंने दिया हुआ है 3.5 यह इसके विर्थ है और यह इसके हाइट है 2.25 और इसका ब्लेड एरिया जो हमने 0.125 और लेटर है जो उसको हम बात में देखेंगे और आफोना भी हम ने देना है तो दोस्तो अपना डॉफउर स्ट्रेक उप्ले चाहिए इसको इमेज़ को भी हम कापी कर लेते है इडिजिटौप डिस्क्टॉप पे ले जाते हैं ताके हम वहां से ड्राग और रॉप कर लेंगे तो डावल स्टेटर ओपन का रहे हैं झावल तो इदर से हमने इसका साइज देना है लेकिन इस चीज़ का है रहा है आगे हम इसको पॉइंट से बिक्सेल्स में देते हैं अब हम इसको इंचिज में देंगे 3.5 इंच और इसके हाइट हमने करनी है I think 2.25 इंच पर यह पोर्ट्रेट है हमने इसको लैंड्सकेप करना है ठीक है अब इसका ब्लीड एडिया हमने करना है 0.125 ठीक है अब हम एक तवाचा कर लेते हैं 0.125 ठीक है अब इसको क्रियेट कर लेते हैं लेकिन एक प्रोब्लिम होगी है हमने आट बोड़ दो क्रियेट करने थे तो हमने एक क्रियेट किया है यह हमने इसको दूर साइड बनाना है तो हमने इसको गयन क्रियेट करते हैं तो हमने इसके दो आट बोड़ क्रियेट कर लें और पहली फाइल को मैंने क्लोज कर दे हैं तो हम सबसे पहले इस पर वर्क करेंगे तो मैं आज कोशिश करेंगा साथ कलोर टून को एक दफा पिर से एक्सप्रेस कर दूँ ताके कुछ विवर्स को समझ नहीं आई उनके इसको क्रियर नहीं होगे तो मैं कोशिश करता हूँ साथ इसको भी में क्लेर करूँ तो सबसे पहले हम अपना पैन टूल लेंगे हम कोशिश करते हैं थोड़ सी यूनिक शेप बिनाए इसको पहले जेट के साथ हम जूम करते हैं मौत के साथ के साथ थोड़ा जूम आउट करते हैं तो सबसे पहले हमें एक रेट टेंगुलर लेंगे हैं इसके स्टार्टिंग पॉएट से यह जो रेट डेरिया निजर आ रहा है हमें यह हमारा ब्लेडिंग अरिया है ठीक हो गया अब हमामने लोगोज ले आते हैं ताकि हम वहां से कलर भी कर ले तो इसको कंट्रोल के साथ दोनों को स्लेट किया है यहां ले आया है और अब इसको सेट के साथ जूम आउट कर रहा हूँ लोगों हमारा यह दोनों आ चुके हैं यह भी मैंने इनको सर्फ इसलिए इदर रख रहा हूँ ताकि हम यहां से कलर भी कर सके हैं तो अब मैं जैड के साथ इसको जूम कर रहा हूँ तो इसको मैं स्लेक्शन टूल से इसको स्लेट करके सामने ला रहा हूँ कि इधर इसको देलियाता हूं ताकर करे कर लें यह स्थैस को बड़ा कर लेता हूं कि इसको भी कि एक तो अब ऐम पैंट टूल लेंगे इस टूल को रहते हैं पैंट टूल कुछ फ्रेंड्स को समझनी आ रही है थे करें तो मैं टूल यूज कर रहा हूं इस टूल का नेम के है तो इसका पैन टूल नेम है इसको मैं भी यूज करूंगा और इसकी इसका मैं पहले बिता चूगा है अगर आपका कैप्स लॉक आउन होगा तो यह वर्क ने करेगा आपका कैप्स लॉक आफ होना चाहिए देखिए को आफ किया तो इसकी जो की है की बोर्ट से हम अगर प्रेस करें तो यह हमारा स्लेक्ट हो जाता है सेलेक्शन टूल से इसको मैं थोड़ा सब्जेस्ट करूंगा रेक्टेंगुलर को थोड़ा सब्वाइड करूंगा अब ठीक है है अब मैं सेलेक्शन टूल से इसको मैं हतम किया है उसकी सेलेक्शन अब मैं प्रेंट टूल ले रहा हूं अगें इसको मैं शिफ्ट प्रेस कर रहा हूं ताके लाइन हमारी बिल्कुल स्ट्रेट रहे मैं इसको स्ट्रेट कर रहा हूं इसको मैं इसको ले रहा हूं शिफ्ट के साथ इसको सीधी लाइन इसको मैं थोड़ा सा उपर कर रहा हूं अब मैं इसको यह शेप इसकी देना चाहर हूं इसको हम थोड़ा सा अजिस्ट करेंगे जब इदर माइनस आए तो अब माइनस नहीं करना इसको अब इसको हम थोड़ा साथ जेस्ट करेंगे इसको अब डर्ट स्लेक्षन टू ले रहा हूं मैं आपने स्लेक्षन टूने लेना डार्यक्षन टू लेना जिसकी शॉट्काट किया है यहां पर आपने क्लिक करना इसके बाद आपने इसका handle, ये handle आजाएगा इसका, आपने इसके handle से आपने इसको adjust करना है, ये मैंने इसको handle से adjust कर रहा हूं लेकर याद रहे है, direct selection tool लिये है, हमने selection tool नहीं लिये है, ठीक है, आप इसको अपने वर्जिक अधाविब कर सकते हैं, इसको इतना ठीक है, I think so, इसको थोड़ा सा विड्जेस्ट करना है वह हम कर लेते हैं इसको हम आई ड्रॉपर से कलर्पिक करेंगा तो इसको मैं कलर दूँगा यह कलर देते हैं इसको तो आप नीचे वाले पसलेट करूंगा इसको कलर दूँगा मैं आई ड्रॉपर से इससे हम कलर भी कर सकते हैं यहां पर कलिक करूंगा तो यह डार्क हो जाएगा यह अब इसको लोगों को मैं इधर इजस्ट करूंगा यह वाला करते हैं यह वाला कर लेते हैं इसको मैं राइट क्लिक करूंगा रेंज करूंगा ब्रेंग टू फरंट यह फरंट पे आए तो दोस्तो हम अभी तक जितना हमने वर्क किया है हमने सिर्फ वही टूल्स यूज गये हैं जो हम अपनी क्लासीज में अब को डिसकस कर चुके हैं अभी तक हमने कोई न्यू टूल यूज नहीं किया सिर्फ ब्लीड एरिया मैंने पहले नहीं तो ब्लीड एरिया मैंने भी इसमें बताया कि आप कैसे ले सकते हैं तो इसको मैं यह टिट्रक हो इसको मैं कंट्रोल शिफ्ट से थ्वड़ा साइस कर रहा है कि यह तो भी ससका ऑपड़ लेता हूं अब हम अपना टेक्स टूल रहेंगे यह हमने ने रेट किया हुआ टेक्स टूल को मैं डिसकस कर देता हूं तो यह हमारा फ्रेंट एरिया हल्मॉस्ट डिजाइन हो चुक है फिर सिर्फ हमने इसमें टेक्स्ट इंसर्ट करना है तो मैं इधर दोंगा ग्राफिक डिजाइनर तो इसको मैं सेलेक्ट करता हूं इसको साइज इसका पहले मैं इंक्रीज करूंगा आप यहां से इसका साइज इंक्रीज कर सकते हैं तो मैं इसको 24 दे रहूं लेकिन आपको पिर यह टेक्स बॉक्स इसका साइज भी आपको इंक्रीज करना पड़ेगा तो अब इसको मैं select कर रहा हूँ इसको मैं बोल्ड करूँगा यह बोल्ड किया है अब इसको मैं color pick करूँगा यहां से sorry mouse यह है hazardous color हो जाएगा ना पहले भी black ही था लेकिन पहले जाएदा dark था तो अब इसका again select card click कर ले तो इसका size थोड़ा सा हम decrease कर लेते हैं 24 है तो यह अच्छा दिलाग रहा यह फिर इसका हम font change कर लेते हैं यह अधर सेंपल आ रहा हुता है आपने जिससे चैया कर ले ना जो आपको suitable लगे हैं वही आफस्लेट कर ले तो मैं यह इसको मैं थोड़ा सा निचे लेया तो लेकिन इसका size भी decrease है हमने करना है थोड़ा सा इसको 24 है तो इसको 18 is enough तो यह अगर आप इसको decrease करना चाहें तो कर सकते हैं लेकिन मैं इसको आप इसको मैं तो इस चैया कर रहा हूँ आप तो इसको मैं दो से स्लेक्शन तोल से स्लिट कर रहा हूं और गजाए रच और शिफ्ट किसे कपी लिए इसके मैंने इसको मैं कलर फिल करूंगा कि जैड के साथ इसको जूम कर रहा हूँ इसको थोड़ा समय मैं जैस्ट करूंगा कंट्रोल जैड कर रहा हूँ डिरेक्ट सेलेक्शन टूल रहा हूँ जैसे कर रहा है थाकि मुझे सिर्फ और सिर्फ एक ही पॉयंट को जैस्ट करना है यह है आव इसको नच्छा कर ले तो जूम आउट करके अभी इदर से भी सको थोड़ा सा ठीक करना है सेलेक्शन टूल ले रहा हूँ डरेक्शन टूल तो इसका एक ही पॉइंट सेलेक्शन टूल लगे ले रहा है यह एक पॉइंट सेलेक्शन टूल लगे ले रहा है यह एक पॉइंट सेलेक्शन टूल लगे ले रहा है यह एक पॉइंट सेलेक्शन टूल लगे ले रहा है यह एक पॉइंट सेलेक्शन टूल लगे ले रहा है यह एक थोड़ा सा और चुली आपको मौस यूज़ करने के लिए समोथेर यह होना चाहिए यह मौस पैड यहां से भी आप जिस्ट करने इसको अच्छे का इसको भी अब हम कर लेते हैं जो इसको बाद में करते हैं इसका कलर सेट करते हैं पहले आई ड्रॉपर तो इसको हमी स्लेक्ट में है हमने हाट बोर्ट पुर्स एक ट्राइंगल भी हमने रेक्टेंगुलर भी एक ड्रॉपर करने हम नहीं दए तब ही इसका कलर चेंज होगा और अदरवाइज नहीं होगा तो इसको हम अरेंज करेंगे बैक सेलेक्शन टूल अब आई ड्रॉपर अब यह हम इसको स्लेक्ट करेंगे डिरेक्ट सेलेक्शन से हम इसके स्थोड़ी सी सैटिंग करेंगे इसको पिर हम बाद में सेट करते हैं बाकी चीजे जो हमने एड्ड करने हैं वह पहले हम अपने एड्ड करने पिर हमने इसके थोड़ी सी सेटिंग कर लेते हैं तो अब हम और गया एड्ड करेंगे चार मैप ओपन करेंगे विड्डो आर्ट इदर चार मैप लिखेंगे तो यहां से मैं एक फून इमेल डबल क्लिक से सेलेक्ट होगा और वेबसाइट के लिए वैसे तो हम यह गूगल से भी ले सकते हैं लेकिन इदर से मैं आपको बता रहा हूं ता कि आप इदर से भी ले सकें यह हम वैबसाइट के लिए यह मार्क लेंगे तो हम यह इनको बैक स्पेस कापी और मिनिमाइज करके कंट्रोल वी से पेस्ट तो अब यह देख सकते हैं आप यह इसका हमें फॉंट चेंज करना पड़ेगा फॉंट हमें अपना इसका डूर ना पड़ेगा फॉंट हमें यह ठीक है अब इसका हम साइज इंक्रीज कर लेते हैं है अब तो कंट्रोल जड़ कर रहा हूं इसको हम रूटेट करते हैं इसको सिदा करते हैं रूटेट नहीं कंट्रोल एक्स का रहा हूं कंट्रोल एक्स का रहा हूं कंट्रोल एक्स का रहा हूं बोल्ड नहीं हो रहा है तो इसका साइज थुरा सा इंक्रीज कर लेता हूं 24 अब इसका फॉंट चेंग करूंगा मैं यह फॉंट चेंग किया नहीं लिख रहा हूं रहा हूं कंट्रोल एक्स कंट्रोल एक्स कंट्रोल एक्स कंट्रोल भी तो इसका भी साइज में तुरा साइज कर लेता हूं 24 इसका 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 भी 24 है सेम रखना है हूंने तो अब इसको इमेल दे लेते हैं 12 इसका हमने फॉंट चेंग करना है 123 at yahoo dot com इसको थोड़ा साइज्ट कर लेते हैं साइज इसका भी डिक्रीज करना है क्योंकि हमने जो आइकान लिये हमने उसका साइज पहले 24 रखे इसका हम 24 नहीं रखेंगे इसका हम रखेंगे 14 10 आप साइम इसी तरह हम यहां फोन नमऊर देंगे इसका अब हम पहले इसका साइज अड़ेस्ट करेंगे इसे 24 देंगे तो अब इसके साथ हम नंबर देंगे इसका साइज हम डिक्रीज कर लेते हैं 14 जो हमने पहले दिया है 030812345 अब इसको सेलेट करेंगे इसका फांट चेंज करेंगे इसका फांट चेंज करेंगे यह देते हैं फांट है ठीक हो गया है है थोड़ा सा इसको डिश्ट कर लेते हैं है तो हम इसका साइज है स्वरी कलर हमने एजटीज लेना है आइड्रापर इसका भी है से करना है यह लद लद हम को करना पड़ेगा क्योंकि हम ने इस इनको लद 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 बाक्सेज में रखा हुआ है आइड्रापर इसकी शॉट कट की आईए यह देख सकते हैं हम और इसका नाम है आइड्रापर टूल तो अब हम इदर कंपनी नेम इंसर्ट करेंगे कंपनी नेम डिजी स्किल्स यह दिजी स्किल्स टाट टीक के लिखना हुआ अब इची स्किल्स ने लिकना यह चोटी चोटी चीज़ों का आपने दियान करना है दिजी स्किल्स डाट टीक है कि इसको स्किर्ट टाल करूँगा मैं इसको बोल्ड करूँगा कर सकते हैं यह बोल्ड कर सकते हैं जैसा आपको ठीक लागा है इसको साइज इंकरीज करूँगा कंपनी नेम है तो इसको हाइलाइट करना है सेलेक्शन टूल से फॉन्ट इसका हम चेंज करेंगे फॉन्ट अपने कोशिश करने सब का सेम हो तो फॉन्ट यह हमने साम पे यह लगा हो गया है किसह जाएट करना है हमने कि अ कि अनीद फ्युक्त करा रहा है है तो अच्छिश्ट से मैं इन थिनों को सिलट करें रहा हूं और इनको मैं एरो ड़ॉन्स से नीचे लेकर आ रहा हूं अंच्रोल जी से इनको ग्रूप कर रहा हूं ग आइडर पर से इनका मैं चेंज कर रहा हूं सेलेक्शन टूल से इनको मैं रेस्ट करूंगा ताकि नीचे आ जाएए शिफ्ट से यह लास्ट वन यह कंट्रोल शिफ्ट इसको मैं रजेस्ट करूंगा ताकि यह थोड़ा नीचे इदर आ जाएए रजेस्ट हो जाएएदर यह थोड़ा आसा इसको नीचे करना है कि ताकि टाच ना उन ऊपर तो इसको अब आएड ड्रापर से इसका भी हमने कलर चेंड कर लिया है तो इसको आइकन लोगों इदर लेकिया है मैं इसको अरेंज करूंगा ब्रेंटु फ्रेंट साइज इसको थोड़ा सादिक लेज करूंगा इसको आप अपने हिसाब से अट्यस्ट करना है इसको थोड़ा सा निचे करूंगा सेलेक्शन ट्रोल से एरो डाउन के साथ इसको निचे लेकिया आ रहो यह इसको स्नेट करके इसको सेंटर में रखोंगा इसको सेलेक्शन टूल यह निचे के साथ इसको जूम करूंगा जितना जूम हो सकता है उतना इस फाई यह आएगे डारेक्ट सेलेक्शन टूल इसको थोड़ा सा बैंकाल होंगा यह बेनी होगा जैसे हैं परफेक्ट जेट आर्ट के साथ जूम आउट यह है अब इसका हम स्क्रिंशाड लेंगे स्निपिंग टूल स्निपिंग टूल की स्थी के से हम यूज करते हैं यह इसको मैं कंप्लीट लेक्शन लिता चुका हूँ यह राइट क्लिक कर रहा हूँ कापी कर रहा हूँ आगे एमस वर्ल्ड उपन करूंगा कंट्रोल बी से इसको पेस्ट करूंगा तो इसकी मैं फायल देखूंगा ठीक है बस आँ इसकी लेयर पैनल की पिट्चर तो स्निप्न तोल से अगें स्निप्न तोल से इसकी मैं स्क्रीन शार्ड लूँगा लेयर पैनल का यह राइट क्लिक करके कापी इसको मैं पेस्ट करूंगा इसको मैं पेस्ट करूंगा तो दोस्तो इस मैं स्निप्न टूल की मदद से स्क्रीन शार्ड ले रहा हूं तो मैं जो मैंनुल तरीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक्रीक में जो होगा इदर आपको option मिलेगा in front of text तो आप इसको अपने साफ सेट्जेस्ट कर सकते हैं मैं इसको धड़ा नीचे ला रहा हूं इदर लिख रहा हूं business card और इसके नीचे layers लेयर पैनल तो स्निपन टूल यूज किस तरीक कैसे करते हैं उसका आप दिस्क्रिप्शिन बॉक्स में लिंक में हो जाएगा तो अब हम अपना next देख लेंगे अब हमने letterhead design करना है इस size of the letterhead is a4 8 by 12 inches इसका भी हमने layer panel का screenshot देना है तो हम अपने डाउब स्टेट्स रोकन करते हैं 8 by 12 तो यह portrait होगा Ctrl N कर रहा हूं कि इसको मैं करूंगा पोट्रेट है तो एक इसकी ट्वेव ले रहा हूं लेकिन इंच ले रहा हूं तो यह एक लेना था हमने दो ले ले लिया है हाट बॉर्ट एक को डिलेट कर दिया हमने ठीक है अब है हम यह लेटर हैट बनाएंगे इसी को मेरा देर ले हम कपी करें हाल्ट की साथ कपी किया इसको हम इदर ले आते हैं इसको हम अब थोड़ा साइज इसका इंक्रीज करेंगे च्रोल श्ट के साथ यह सिर्फ शिफ्ट के साथ शिफ्ट के साथ इसको कापी कर रों अब इसको इसको यह तिनुको कापी कारों आल्ट प्रेस किया मैंने अ अधर लेया हूं तो इसको में थोड़ा साथ डिक्रीज करोंगा इस अधरेक्ड सेलेक्शन टूल है हमने सेलेक्शन टोल सेलेक्ड करना है कंट्रोल शिफ्ट से थोड़ा साइस का साइज निक्रेस किया तो इसका मैं चेंज करूंगा कलर इसको मैं इदर पॉस्ट करूंगा यह मॉव की है ऐसे मैंने इदर शिफ्ट के साथ इन दोनों को प्रेस करूंगा कुछ कंपनी ने अपने लेटर हाइड में इनको इदर ही लिखा होता है यह सेलेक्शन टॉल से स्राइड करना कुछ नहीं नीचे लिखा होता है बॉटम में कुछ नहीं टॉप पे लिखा होता है यह भी मॉव ने कर रहे हैं इसको शिफ्ट के साथ स्रेट कर रहा हूँ या एक करति या आप इनको मूव कर लें या इन तेन चीजों को हम में दर निचे ले जाते हैं क्ट्रोल जेट और इनको दोनों को डिलेट करना रहूं इसको मैं थोड़ा सब्सक्राइश्ट करूंगा कि यह जैस्ट हो गया तो नीचे एक चोटी सी ट्राइंगल ड्राह करूंगा मैं कि शिफ्ट के साथ कि थोड़ा सा इसे निचे करूंगा कि ट्राइब कि इसका कलर चेंज करना हमने जैट कि जूम आउट करूंगा आल्ट सेलेक्शन टूल से स्लेट किया हमने जब भी जूम टूल लेना है जैट अगर प्रेस करना है तो तब भी आएगा अगर आपने स्लेक्शन टूल ले आगा है कि इसको अगर रेंज करना हमने बिंट फ्रेंट तो इकमारा लेटर हैड आल्मोस्ट रैड़ी है तो इसका हम एफ एन प्रेंट स्क्रेंगे एफ एन और प्रेंट स्क्रेंट दोनों को कर ते में इस करना हूं कंट्रोल वी अब इसको क्रॉप भी कार सकते हैं कि में क्रॉप नहीं करूंगा अब इसका हम लेयर पैनल की लेंगे स्क्रेंशाट यह लेयर पैनल है इसको हम एक हमिए एक हमist प्रेंट स्क्रेंट कारेंट वी कि अ कि इस्पल्य में हमारे पास जो हम इने स्क्रेंशाट लियां उस में लेयर पैनल नहीं इस वाले में ये एक पास इसका स्क्रेंशाट भी ले तेंट है तो लेकि मैं एक और चीज़ करूंगा यह जो हमारी शेप है यह थोड़े से ठीक नहीं है उसका रिजन यह है कि यह हमने लेंड्सकेप में बनाई थी यह बिल्कुल फरफेक्ट ए है इसको हम इदर से कपी करके इदर पोट्रेट में लेकर गया है तो यह ठीक ने बने तो अगर हम अद्दा से बनाते तो यह ठीक बने थे नहीं तो हम इसको डिलीट करके ट्राइंगल भी खार सकते हैं या इसको कार ले हम तो यह थोड़ा सा भी फर्क है थोड़ा सा है क्योंकि यह पोर्ट्रेट है ना तो वह लेंड्सकेप है यह अब पर्फेक्ट है अब इसको एफ-n प्रेंट स्क्रेंड कि इसको थोड़ा सा इड्जेस्ट कर लेता हूं और थोड़ा सा सूंग करके लेंगे हम इसका स्क्रेट शार्ट जैट कि जैदा हो गया है जूम लेवल हम इदर से भी इड्जेस्ट कर सकते हैं 50 परसेंट है तो 33 फिट टॉंग स्क्रेंड करते हैं यह पर्फेक्ट है तो एफ-n एक मिनटे को चीज़ जैट है इसको मैं डिलीट करूंगा इसको भी डिलीट करूंगा यह अब मैं इसके लेयर पैनल की प्रिचर इदर लाओंगा दोस्तों हम देख सकते हैं यह हमारा बिजनस काड़ है यह लेयर पैनल की स्क्रेंशाट यह लेटर हैंड और यह हमारे पास लेयर पैनल आ रही हमारी एक्सरसाइस कंप्रिट हो चुप हैं तो मैं आपको थोड़ा सा जल्दी यह देपुशिश करता हूं कलर के बारे में मता कि मैं नेक्स्ट लेस्न में यह आपको बताओंगा विडियो काफी लैंट ही होगी है तो खल मैं फिसको बीफ लेडिस का डिसक्राइब कर दोंगा कलर टोन्स के बारे में काफी फ्रेंट बोल रही बताएं तो मिलते हैं हम आपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए Allah Hafiz if you like my work like comment and share my video Allah Hafiz